आज ही समस्तिपूर में ग्रामीन बैंक में डकैती हो गई हुजूर और चार डकैती हुई है तीन डकैती तो के वाल इस महीने हुआ है और एक ही बैंक ग्रामीन बैंक को टार्गेट किया जा रहा है सरकार कहां सोई हुई है सरकार को जबाब देना चाहिए पताईए और अजय वाबू बैठे हुएं पिछली बार वुभी बड़ा वकालत कर रहे थे आप तो कमनिस्ट पार्टी वाले लोग हैं आप तो कम से कम सही बात बताया करिए आप भी सरकार में सामिल होकर के आप भी सरकार में सामिल होकर बिनिहां लल्ला बने हुएं आप अज की बात है समस्तिपूर जिला के लोग बैठे हुए हैं जरा बताईए और अजय वाबू बैठे हुएं पिछली बार वुभी बड़ा वकालत कर रहे थे आप तो कमनिस्ट पार्टी वाले लोग हैं आप तो कम से कम सही बात बताया करिए आप भी सरकार में आप भी सरका सामिल होकर बिन्यालला बने हुए आप चुप हो गये हैं आज ही समस्तिपूर में गताने जबात neighboring देना चाहिए और हुझत ही जिए कि 14 डकैती, 6 महीने में 14 बैंक डकैती हुआ है, 2 करोड 56 लाग से अधिक रुपया लूट लिया गया है, और क्या अंतर हो गया सरकार में, 2005 में जब राज़त की सरकार थी, तो किसले का अफ़रन होता था, आज तुसार का अफ़रन हो करके हत्या हो गया, भठी साहब उमीद था कि जब ये धीजी पी हुए तो कुछ कड़ा मात दिखाएंगे, ये तो और फुस फुस आ गये महराज, हम लोग जब इक पुलिस कप्तान थे, तो इनका एक तूती था, अब बताईए तुसार का अफ़रन ही हुआ, उसकी हत्या भी हो गई, हुजूर, में 14 बैंक दकेती, सरकार को जबाब देना पड़ेगा हुजूर, और आपको मालूम होना चाहिए, कि परती लाख अपराज में बिहार अवल है आज के दिन में, देश में जमीन के जगड़ा फसाद में, बिहार आज सूपर है, आटो बाइक चोड़ी में, भक्ति साहथ का ठानेदार जल्दी F.I.R. नहीं लेता है, दोड़ा दोड़ा के आम आदमी को मार देता है, आप जान लीजिए इस बात को, आप भी किसी छेतर के परती नहीं दिया है हुजूर, और तब हालत ये है, कि आटो बाइक चोरी में बिहार, आज पूरे देश में दूसरे नंबर पर है, इन सब चीजों को हजूर, खोड़ा ध्यान में रखना चाहिए।